2024 का चुनाव नजदीक है और सारी पार्टियों ने अपना दमखम लगाना शुरू कर दिया है। मेरी मौजूदगी है बरेली के अंग्रेजों के जमाने का बना हुआ बरेली कॉलेज। यहाँ दूर दराज के लोग आते हैं और शिक्षा ग्रहण करते हैं। ये अंग्रेजों के जमाने का बना हुआ, मैं कैमरामैन से कहूंगा जरा दिखाएं वो तस्वीर। यहाँ पर बहुत बहुत दूर के लगभग अगर बात करें छात्रों के, बीसों हजारों की संख्या में लोग यहाँ पे आके शिक्षा ग्रहण करते हैं और मेरे साथ तमाम छात्राएं मौजूद हैं, इनसे भी बात करने की कोशिश करूंगा। 2024 के जो चुनाव है उसको किन मुद्दों पर वोट करेंगे। क्या नाम है आपका, क्या करती हैं आप?
अंजलि कटियार, बीएससी।
अच्छा ये बताइए, 2024 को लोकसभा चुनाव नजदीक है, क्या मुद्दे रहेंगे आपके वोट करने के?
यस। मैं ये चाहूँगी कि जो गरीब हैं उनका थोड़ा फ़ायदा हो, क्योंकि ऐसा हो रहा है गरीब गरीब ही होते जा रहे हैं, अमीर अमीर ही होते जा रहे हैं। गरीब को ज़्यादा सुविधा नहीं मिल पा रही है इस टाइम।
नहीं, गरीब के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना चल रही है, उज्जवल सिलेंडर चल रहा है, क्यों नहीं मिल पा रही? क्या मिल नहीं रही वो?
नहीं मिल रही है, सबको नहीं मिल रही है,
सरकार तो कह रही है हम तमाम योजना लेकर आए हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि 13.5 लाख 13 करोड़ जो लोग थे उन्हें गरीबी से मुक्त किया है हमने।
सबको नहीं मिल रही है। आधे लोगों को मिल रही है, आधे लोगों को नहीं मिल रही है, क्योंकि मैं भी गांव से ही हूँ।
आपको मिली?
नहीं, वजह यह है कि मिलती ही नहीं है हमको।
क्यों, वजह क्या? नहीं, क्या क्यों नहीं मिलती है उसकी मैं पता नहीं चल पाता क्या योजनाओं का,
Yes yes yes.
इसी वजह से।
यस.
अच्छा, आपके मुद्दे क्या रहेंगे वोट करने के? मुझे लग रहा है पहली बार वोट करेंगे आप ना, क्या मुद्दे रहेंगे, किन मुद्दों को लेकर वोट करेंगे आप?
Yes yes. पढ़ाई के बारे में थोड़ा और सही से होना चाहिए।
अच्छा, पढ़ाई का स्तर ठीक होना चाहिए, बेरोजगारी,
हाँ।
हाँ, बेरोजगारी ठीक होनी चाहिए। मतलब ये है कि बेरोजगार है, रोजगार मिलना चाहिए, इस लायक हम हैं, वो मिलना चाहिए। नहीं हो पा रहा है, सारा तो प्राइवेट कर रखा है।
अच्छा, नौकरियां सरकारी प्राइवेट कर रखा है,
बिल्कुल, अग्निवीर कर दिया, 4 इयर्स का कर दिया, क्या करें?
आर्मी 4 साल का कर दिया, अब इतनी मेहनत कर रहे हैं हम, आर्मी को 4 साल का कर दिया तो हम जाएं कहाँ?
मेहनत तो उतनी मेहनत उतनी मांग रहे हैं।
4 साल बाद हम क्या करेंगे?
रनिंग 1600 मीटर की ही है 4 साल का, क्या फ़ायदा है भाई? जो मिलना चाहिए वो तो दो तमीज़ से। ये है बस, और कुछ नहीं कहना।
तो ये सरकार के लिए क्या खुश है इनके ये लगातार से 2014?
जिसके लिए अच्छा किया है उसके लिए अच्छा होगा, जिसे नहीं मिल पा रहा उसके लिए कुछ भी नहीं है।
यही मेन मुद्दे हैं आपके।
बिल्कुल।
आप कुछ कहना चाह रहे हैं? नहीं,
मैं यही कहना चाह रही हूँ कि जो आर्मी है उसको 4 साल का कर दिया इन्होंने, ठीक है।
ठीक है।
अब 4 साल के बाद हम कहाँ जाएं? हमने इतनी मेहनत की है आगे, तो हम उस चीज़ को कैसे करें?
और एग्ज़ाम भी नहीं दे सकते because as पूरी हो जाती है 4 साल।
हाँ।
मान लो किसी में 23 साल का एग्ज़ाम देना है, 26 तक कंप्लीट हो गया, 27 में क्या एग्ज़ाम दें? 4 साल वहाँ पे जॉब करने के बाद क्या करेंगे हम? यही है और क्या।
अच्छा ये बताइए, इस सरकार में नौकरी का मेन आपका मुद्दा है, ठीक है, क्या जो अग्निवीर परीक्षा आप करते हो इसके लिए अगर ये स्थायी की जाए तो ये मेन आपका मुद्दा है ना?
हाँ, बिल्कुल।
अच्छा, सरकार ने रोजगार दिए इसमें अभी लगा पीछे से लगातार सरकार रही है भाजपा सरकार,
दिए भी हैं, नहीं भी दिए हैं।
जो देनी चाहिए।
मतलब कह सकते हैं कि रोजगार जो देने चाहिए वो उतना नहीं दिया ना।
हाँ, उतना नहीं दिया।
आपका क्या नाम है?
सिमरन।
आप बताइए किन मुद्दों को लेकर वोट करेंगे 2024 के चुनाव में?
अभी जैसे मोदी सरकार को देखा है, जब से हमारी मोदी सरकार आई तब से थोड़ा भ्रष्टाचार कम हुआ है, 50% कम भी हुआ है, लेकिन कहीं अगर गांव वाले क्षेत्र में आप चले तो आज भी भ्रष्टाचार है।
अच्छा लग रहा है।
जैसे कि अभी हमें टॉयलेट बनवाने के लिए हमारी सरकार पैसा भेजती है, लेकिन प्रधान होते हैं वो उन पैसों को खा लेते हैं। तो फिर वहाँ पे सारी सुविधाएं मोदी जी तो बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन जो गांव के प्रधान है या अगर अपने शहर में बात करें तो जो शहर के हमारे पुलिस ऑफिसर वगैरह हैं वो लोग कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार कर रहे हैं। अगर देखा जाए तो सरकार के तरफ से मैं यही कहना चाहूंगी, जैसे कि आज अगर कहीं महिला का उत्पीड़न हो रहा है तो वो अगर पुलिस के पास जाती है तो फिर वहां पर उसकी कोई सुनवाई नहीं होती, बल्कि उसे पूरा चक्कर कटवाया जाता है। और मैं देखूंगी कि पढ़ाई का स्तर है वो पहले से थोड़ा सा मोदी जी के आने से थोड़ा सा सुधरा है, क्योंकि जब हमारे akhilesh yadav जी माननीय मुख्यमंत्री थे तब उतना नहीं था, ना ही जो उनके पिताजी थे मुलायम सिंह यादव, उनके टाइम पर भी पढ़ाई का इतना स्तर सुधरा नहीं था। तब जब एग्जाम्स होते थे तो बोर्ड के एग्जाम की बात करें तो खिड़कियों से चीटिंग होती थी, लेकिन आज जब से मोदी और योगी की सरकार आई है तब से मजाल है कि चीटिंग के नाम पे एक फर्रा भी मिल जाए। मैं यही सब सोच के मोदी जी को वोट देना चाहूंगी।
अच्छा, यानी पहले की सरकार के इस सरकार में पढ़ाई का स्तर सुधरा है।
हाँ, मैंने देखा है कि पहले की तुलना में आज जो मेधावी बच्चे उन्हें सम्मानित किया जा रहा है। पहले तो भेड़ बकरी की चाल चल रही थी, जो पढ़ रहा है वो भी पास, जो नहीं पढ़ रहा है वो भी पास, लेकिन आज वही पास हो रहे हैं जो पढ़ रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं। इसी को लेके ही मुझे वोट करना है।
आप बताइए, आप एनसीसी के छात्र हैं, आप बताइए क्या अहम मुद्दों पर लेकर आप वोट करेंगे?
मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहले मतलब वोट होना चाहिए इस बेसिस पे, मतलब जैसे कि मतलब जो नौकरी लोगों को मिल रही है वो तो हर कोई देख रहा है कि लोगों को नौकरी मिल रही है या नहीं मिल रही है। पर मुझे ऐसा लगता है कि हम चेंज ला सकते हैं अगर हम लोगों की सोच में कुछ चेंज ले आते हैं। तो उस चीज़ पे कोई काम ही नहीं कर रहा है कोई।
ये सरकार काम नहीं कर रही उस चीज पे।
जी नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता कि लोगों की सोच पे कहीं किसी भी साइड से कुछ काम हो रहा है। अगर हम सोच पे साइकोलॉजिकली अगर हम ट्रीट करें लोगों को, तो उससे हम बहुत हद तक डेवलपमेंट लेकर आ सकते हैं। तो बेरोज़गारी अगर देखा जाए तो बेरोज़गारी पहले तो बहुत थी, अब कम हो गई है।
बेरोजगारी, नौकरियां मिली हैं।
हाँ जी, नौकरी मिली है, लेकिन फिर भी उस लेवल पे नौकरी नहीं मिली है जितना मिलनी चाहिए। लोग जैसे पहले बेरोज़गार थे, घर बैठे हुए थे, आज भी वैसे ही बैठे हैं। ऐसा नहीं है कि जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो ख़त्म हो गया है, वो नहीं हो रहा अभी भी।
अच्छा, जो और सरकार आई थी उससे कुछ बेहतर लग रहा है इस सरकार में?
जी। जी, पहले मतलब जो था तो पहले तो करप्शन इतना ज़्यादा होता था, हद से ही ज़्यादा, कि हर एक चीज़ वहाँ पर करप्शन के बेसिस पे हो रही है। कहीं पर किसी का इंटरव्यू वगैरह ले रहे हैं तो जो मेहनत कर रहा है उसको कोई उसको उसका कहीं पर सिलेक्शन नहीं हो रहा। लेकिन जो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, बस ऐसे बैठे हैं, कहीं कोई मेहनत नहीं करी उन लोगों ने, वो कहीं पर सोर्स लगवा दिया, उनका सिलेक्शन हो जाता था। तो सोर्स बहुत, हाँ जी, वो पहले से काफ़ी हद तक कम हो चुका।
यानी कि भ्रष्टाचार कम हुआ है। आप बताइए, आपका क्या किन मुद्दों पर वोट करेंगे आप?
देखिए, सरकार जो होती है वो मैं चाहती हूँ ऐसी सरकार हो जो ऊपरी स्तर तक ना हो, हमारे नीचे स्तर की जो योजना है उन तक भी पहुँचे। जैसे अधिकारियों तक ही योजनाएँ रह जाती हैं, लेकिन नीचे जो लेवल है वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाती हैं। हालाँकि मोदी सरकार में बहुत कुछ बदलाव आए हैं। अभी अभी G20 हुआ है, ये इंडिया के लिए बहुत ही गौरव भरी बात है। राम मंदिर आप देखेंगे, उन्होंने काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मोदी सरकार ने भारत को एक नई पहचान दिलवाई है। पूरे विदेशों में जगह जगह भारत का डंका बज रहा है। तो इसी चीज़ को अगर इम्प्रूव किया जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा। कई सारी योजनाएं हैं, वोकल फॉर लोकल, और मोदी जी जो है गरीबों के लिए कई सारी योजनाएं बेटियों के लिए भी लागू कर रहे हैं। हालांकि हर सरकार में थोड़ी बहुत कमी तो रह ही जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं इंसान है और पूरी तरीके से एकदम सही करना इतना जल्दी नहीं हो पाता है। स्वच्छता को लेकर भी मोदी जी ने अभी 2 अक्टूबर को वो सब करवाया था। तो मैं यही कहूँगी कि सरकार कैसी भी हो, उसे निचले स्तर तक भी पहुँचना चाहिए।
ये सरकार कर रही है
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि कर रही है। पिछली सरकारों में जो भी काम हुए उनसे मुझे थोड़ा ये वाली सरकार ज़्यादा बेटर लग रही है।
तो फिर मोदी जी की सरकार 2024।
हाँ। जी।
आप बताइए, आपकी क्या राय है?
हाँ, मैं भी यही चाहूँगी कि 2024 में मोदी जी की सरकार आए, क्योंकि अब हम लोग इंसान हैं, इंसान के लिए तो किया ही जा रहा है, बल्कि पशुओं के लिए भी किया जा रहा है। जो गाय वगैरह हैं उनके लिए कितनी सारी गौशाला वगैरह खुली हुई हैं और उनके इलाज के लिए भी मोदी जी जो सरकार से पैसे आ रहे हैं उनका इलाज भी हो रहा है और काफ़ी अच्छा पशुओं के लिए भी हो रहा है। गायों का जो कटना था वो बंद हो चुका है। पहले जो है गाय वगैरह कबेलों में कटती थी, जो कि अब नहीं कट रही हैं। और यही कहना चाहूँगी। और किसानों के लिए भी काफ़ी अच्छा जो है हो रहा है, उसमें भी सुधार आ रहा है। और जो गाँव के लोग हैं वो लोग भी मतलब अच्छे से रह रहे हैं। अब उनके लिए भी घर बनवाए जा रहे हैं मोदी जी ने अभी
प्रधानमंत्री आवास योजना,
हाँ, और यस, बिल्कुल मिल रहा है।
उसका लाभ मिल रहा है।
और मैं चाहूँगी कि 2024 में भी मोदी जी की ही सरकार आए।
अच्छा, आप बताइए, आप कुछ कह रही थी।
हम एज अ बीएससी स्टूडेंट मैं स्पेस और साइंस में देखा तो अभी तक का बेस्ट मतलब कहेंगे स्पेस में हमने बहुत ग्रो किया है। अभी हमने चंद्रयान 3 और अभी आदित्य गया है, काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है और इंडिया काफ़ी अच्छी इकोनॉमी बन रहा है और काफ़ी फास्टली ग्रोइंग इकोनॉमी है हमारी। और रही बात इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम वगैरह बहुत इम्प्रूव हुआ है, पहले से तो लाख गुना इम्प्रूव हुआ है।
पिछली सरकारों से तो मैं तो इस सरकार से पॉजिटिवली देखूंगी तो मुझे अच्छी लगी है।
इस सरकार की सबसे अच्छी बात है कि ये अपने देश के अलावा पूरी दुनिया पे भी नज़र रखती है और ये कोशिश करती है कि हमारे भारत का नाम जो है सिर्फ हमारे भारत तक ही नहीं, पूरे देश में हो।
लेकिन
जैसे कि मोदी जी जगह जगह अंतर्राष्ट्रीय यात्राओं पे जाते हैं तो वो भारत का दबदबा बनाए रखते हैं।
हमारा कोलकाता से
अभी भी हम देख सकते हैं इसराइल और फ़िलिस्तीन का जो युद्ध चल रहा है उसमें भी ऑपरेशन अजय लागू किया गया है। तो ये सब सरकार ही तो कर रही है। तो हालांकि हर सरकार में थोड़ी बहुत गड़बड़ी होती है, लेकिन काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें दिखी हैं।
अभी इंटरनेशनली भी हम अपने नेबर्स पे बहुत ध्यान दे रहे हैं, हमें अपने रिलेशंस बहुत इंप्रूव हुए हैं। पिछली सरकारों से तो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुए हैं, क्योंकि अभी हम कितना सारा, अभी हमने मैंने न्यूज़ में पढ़ा था कि कोलकाता से म्यांमार से क्रॉस करके रोड बन रहा था कि हम अपने ईस्ट को भी कनेक्ट कर पाए और बाकी देशों से हमारा नेटवर्क बहुत अच्छा हो रहा है। बाकी सब कुछ अच्छा है, बस थोड़ा सा बेरोज़गारी है, लेकिन इतनी भी नहीं है। अब जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है तो कंपटीशन ऑफ कोर्स बढ़ेगा, तो हम उसको अपने लेवल पे करना पड़ेगा। बाकी रेलवेज़ में देखें प्राइवेट करके मुझे तो काफ़ी बेटर फील हुआ, क्योंकि इसमें फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। अभी हमको पहले जो टॉयलेट्स इतने गंदे मिलते थे रेलवे में, हम एग्जांपल देते थे वो टॉयलेट्स गंदे बहुत होते हैं करके, लेकिन अभी ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है सिस्टम। हाँ, कुछ कमियां हैं, वो सरकार वर्क कर रही है और करेगी भी, होगा अच्छा।
तो देख सकते हो तमाम यहाँ पे जो छात्राएं थी उनका साफ तौर पर कहना है कि पहली सरकारों के मुकाबले इस सरकार में भ्रष्टाचार कम हुआ है और अगर थोड़ी बेरोजगारी पर अंकुश लगाया जाए तो मोदी जी से अच्छी कोई सरकार नहीं है। तमाम जो छात्राएं जिनके साफ तौर पर 2024 के चुनाव में मोदी जी की सरकार बनाने की दावा किया। वीडियो जर्नलिस्ट संजीव यादव के साथ मनवीर सिंह, TV9 Bareilly.